दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं इस मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं जिसका साइज है ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी फाइव, बीस बाई पैंतालीस फीट में पूरा ये मॉडल मैंने क्रिएट कर रखा है विद कार पार्किंग, और साथ साथ आपको बेडरूम, लेट, बाथ, किचन सारी चीज़ें आज को मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसी मॉडल को डिस्कस करूँगा प्रॉपर तरीके से आपके सामने, तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पवन झागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल स्मॉल हाउस प्लान। दोस्तों स्मॉल हाउस प्लान से आप लगातार जुड़े रहें क्योंकि यहाँ पर आपको वो मॉडल से मिलते हैं जो आपको रिक्वायर्ड होते हैं। आप जब भी घर बनवाइएगा तो एक बार स्मॉल हाउस प्लान पर ज़रूर विजिट करिएगा, जिससे आपको एक नया आइडिया मिल सके, घर बनवाने के एक नया लुक मिल सके, आप भी उस घर को बनवा सकते हैं। तो चलो आज का जो प्लान है उसे हम डिस्कस करते हैं बीस बाई पैंतालीस में। तो सबसे पहले इस प्लान को मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, जिससे और आपको इसकी चीज़ें क्लियर हो सकें, आपको इसका रियलिस्टिक व्यू समझ में आ सके। तो ये देखिएगा मैक्सिमम जूम मैं कर चुका हूँ और थोड़ा सा जूम करता हूँ। इसके बाद ये देखिएगा यहाँ पर आपकी ग्रिल का जो डिज़ाइन है वो स्टील स्टील का है, येलो और वाइट कलर का, और फ्रंट का जो रेलिंग आपका बना है वो कॉम्बिनेशन है आपका दोनों का। इसके बाद अगर हम बात करें मेन गेट की, तो ये मेन डोर है, मैं अभी पूरा बताऊंगा। सामने आपके एक दुकान भी निकला हुआ है, हाँ, शॉप भी निकला हुआ है। तो पूरा देखिए थ्री साइड क्लोज्ड है, आप देखिएगा तीनों तरफ से बंद है, सिर्फ फ्रंट से ही ओपन ये मकान रखा है। तो अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है ओवरऑल। तो ग्राउंड फ्लोर पर सबसे पहले ये आपको एक शॉप मिल जाती है, टोटल बीस फीट है, उसी में हाफ आप समझ लीजिए साढ़े नौ नौ फीट अप्रॉक्स जगह आपका बचेगा, क्योंकि उसमें वॉल भी इंक्लूड है। तो आपको एक दुकान है, इसमें कि शटर लगा हुआ है। इसके बाद ये मेन डोर है। जो मेन डोर है दोस्तों, क्योंकि जो ये घर बना हुआ है, जो इसकी रिक्वायर रिक्वायरमेंट था उसमें कार पार्किंग की भी रिक्वायरमेंट थी, तो इसलिए मैंने क्या किया, ये जो मेन डोर लगा है ये लगभग तीन फीट अंदर से लगा रखा है। जैसे आपका यहाँ से स्टार्ट होता है घर, इस वाले जो शॉप है उसे जस्ट तीन फीट मैंने अंदर से लगाया है। इसमें क्या फ़ायदा रहता है कि जब आप कार पार्किंग करते हैं तो आपको स्लोप बहुत अच्छा मिलता है, आपको कार अंदर ले जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। आपका जो स्लोप बनता है वो बेहतरीन सा बनता है, तो आपको कार पार्किंग में कोई दिक्कत नहीं मिलती। और ये गेट जो होता है तीन फीट मैंने जगह छोड़ दी है, और ये लगभग साढ़े तीन फीट का गेट मतलब एक तरफ का है, मतलब टोटल लगभग साढ़े सात फीट में बना हुआ है। तो ये जब ओपन होता है ना तो ये भी आपका रोड पर नहीं आता है गेट, आपका अंदर ही रहता है खोलने पर। अगर आप बाहर को खोलते हैं तो क्या होता है, अगर आप यहाँ पर गेट लगवाते हैं तो आपके जो गेट होता है वो रोड पर डायरेक्ट आता है, आपको कार पार्किंग चढ़ाने में बहुत दिक्कत मिलती है पार्किंग करने में। तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है, तो उसी को देखते हुए इस गेट को मैंने तीन फीट अंदर से लगाया है मेन डोर। अब जैसे आप अंदर जाते हैं तो आपको ये देखिएगा टोटल पैंतालीस फीट था, मैं आपको कंफर्म कर दूं तो टोटल ये पैंतालीस फीट था, जिसमें मैंने तेईस फीट का ये यहाँ से एक पोर्शन काट कट कर दिया है, ये यहाँ से यहाँ तक पूरा तेईस फीट है। उसमें मैंने अब यहाँ पर इस तेईस फीट में इधर से स्टेयर्स चढ़ना स्टार्ट हुई हैं, टर्न होकर आप बाहर आएंगे। ये जो कार पार्किंग वाला एरिया है इसी में स्टेयर्स मैंने दे दी हैं, अंदर से आप चढ़ना स्टार्ट करेंगे बाहर की तरफ आ जाएंगे।
तो आपकी कार जब भी जाएगी तो इधर से चढ़कर आप इसी जीने के नीचे एडजस्ट आपकी हो जाएगी। अब हम बात करते हैं, देखिएगा टोटल तेईस फीट था, इसमें तीन फीट आगे निकल गए तो बीस फीट अंदर का जगह बचा जिसमें कि आपके स्टेयर्स हैं और कार पार्किंग है। इसके बाद ये एक दुकान समझ लीजिए, मैंने इसे गेस्ट रूम भी बना रखा है। अगर आपको ये पसंद नहीं आता तो आप इसे दुकान बनाइएगा। मैंने देखिए चारों जो वॉल है उसमें टेक्सचर दिया अलग अलग, और साथ साथ अंदर से ये डोर है जहाँ से आप एंट्री करेंगे और एक विंडो है वेंटिलेशन के लिए। वहीं अगर आगे बढ़ते हैं तो ये इसका मेन डोर है जो आप अंदर ले जाएंगे। इस डोर से आप अंदर जाते हैं तो आप ये आंगन में पहुंच जाते हैं, हॉल में पहुंच जाते हैं। मैं अभी आपको और चीज़ें कुछ कंफर्म करूंगा। तो ये एक मैंने विंडो लगा रखा है जैसे सामने से हवा वगैरह आए। अब ये आपका आंगन है तो यहाँ पर छत पर आप जाल रखवाएंगे जिससे प्रॉपर तरीके से रोशनी हवा पास होती रहे, वेंटिलेट होता रहे। सबसे पीछे दो बेडरूम है। आ, टोटल अगर हम बात करें तो आपका बीस फीट में डिवाइड कर दिया है और इधर लगभग आपका ग्यारह फीट का रूम है जिसमें लिए अलग अलग डोर, और मैंने यहाँ पर एक विंडो दिया था बट मैंने हटा दिया, क्यों अभी बताऊँगा। अब हम बात करते हैं, ये देखिए जो एरिया बचा ये आठ फीट का, यहाँ से यहाँ तक आठ फीट है, उसमें मैंने दो पोर्शन कर दिए। एक तो लेट एंड बाथ है, ये लंबा सा लेट एंड बाथ को मैंने कार पार्किंग का जो एरिया है यहाँ से एक्सेस करने के लिए डोर दिया है। वहीं बात करें इधर की तो ये एक आपका किचन दिया है जो कि अंदर आंगन से आप एक्सेस कर पाएंगे लंबा लंबा। लेकिन अब मैं बात करूँ, बहुत से लोगों की रिक्वायरमेंट ये होती है कि मैं लेट एंड बाथ के बगल में किचन नहीं रखूँगा, तो क्या करिएगा आप इसे पूरा लेट एंड बाथ बनाइएगा और ये जो मैंने विंडो हटा रखा था यहाँ पर आप ऐसा एक वॉल खड़ा करिएगा और आप इधर साइड में अपना किचन एडजस्ट कर लीजिएगा जो कि आपका आंगन में किचन हो जाएगा। मैंने यहाँ पर इसलिए नहीं किया है, मैं बताऊंगा कि ग्राउंड फ्लोर में क्या होता है, जो आंगन है आपका यहाँ पर स्पेस होना चाहिए, इस वजह से मैंने इसे इधर किचन एडजस्ट नहीं किया। टेम्परेरी किचन, एक छोटा सा किचन यहाँ पर दे दिया है। अभी जब ऊपर वाला फ्लोर आप देखेंगे तब ये वाला किचन शिफ्ट होकर आपका यहाँ आ जाएगा और ये पूरा बड़ा सा आपका लेट एंड बाथ बना रहेगा। तो पीछे तो बेडरूम थे, ये आंगन आपको समझ में आ गया होगा चीज़। अब बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये देखिए दोस्तों इसका फर्स्ट फ्लोर है। सबसे पहले आपको ग्रिल मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, लगभग तीन फीट आगे ये छज्जा निकला हुआ है, उसमें ग्रिल रेलिंग का कॉम्बिनेशन है। इसमें मैंने ये देखिए ब्लॉक टाइप के काट रखे हैं, इधर रेक्टेंगुलर शेप दे रखा है और यहाँ पर सर्कुलर शेप है जिससे आपका डिज़ाइन और अच्छा लगने लगता है। अब बात करते हैं, देखिएगा नीचे कार पार्किंग थी वो हट गया, तीन फीट एरिया, और आगे वाला जो मैंने कवर किया वो भी हट गया और लगभग तीन फीट का छज्जा भी बढ़ गया। तो लगभग आपका जो नीचे एरिया था बीस फीट टोटल, ते, तेईस फीट मैंने निकाला था, अब तीन फीट और बढ़े छब्बीस फीट ये एरिया बन गया ओवरऑल। अब वहाँ पर जो दुकान थी यहाँ पर एक बेडरूम बना दिया। इसके लिए मैंने देखिए अगर आप बाहर से भी डोर देना चाहते हैं तो आप मैंने विंडो वाला डोर दिया है जिसमें दोनों तरफ विंडो है, बीच में डोर है, तो आप एक्सेस कर पाएंगे इस आगे वाले बेडरूम को।
या आप इसे हटा सकते हैं, क्लोज भी कर सकते हैं, ये आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। वहीं बात करें इस डोर की और विंडो की, तो ये देखिएगा बेडरूम। अब मैंने देखिए वही जो मैं नीचे आपको समझाना चाह रहा था कि जो लोग नहीं चाहते हैं कि किचन के बगल में ही हमारा लेट एंड बाथ रहे, तो इसको आप पूरा लेट एंड बाथ कवर्ड करिएगा और अपना जो किचन है वो आप इस साइड शिफ्ट करिएगा। वो मैंने फर्स्ट फ्लोर पर किया है। जब अंदर आप जाएंगे इस डोर से तो ये दोनों बेडरूम सेम रहेंगे, आंगन आपका सेम रहेगा, ये किचन आपके इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये विंडो है और प्रॉपर आपको वेंटिलेशन होता रहेगा। अब बात करते हैं इस वाले पोर्शन की, क्योंकि ये पोर्शन की अभी पूरा ओपन है फ्रंट से, तो आप इसे क्लोज कर सकते हैं। आप लोहे का जाल बनवाइएगा, उसमें बीच में गेट और पूरा चारों तरफ से जाली लगवा दीजिए, तो आपका पूरा क्लोज्ड हो जाएगा और इसके बाद आप अंदर से कुछ भी लगा सकते हैं। तो ये पूरा फर्स्ट फ्लोर हो गया आपको देखिएगा। अब मैं बात करता हूँ, अब ये एक छोटा सा बेडरूम भी बन सकता है, क्योंकि आठ बाई नौ का ये पूरा दोस्तों एरिया है। अगर आप चाहें तो इसे एक छोटा सा बेडरूम बना दें, लेट एंड लेट एंड बाथ की अगर आपको रिक्वायरमेंट ना हो फर्स्ट फ्लोर पर, तो अगर लेट एंड बाथ बनाना है तो फिर आपको लेट एंड बाथ बनाना पड़ेगा। तो ये पूरा ओवरऑल जो था फर्स्ट फ्लोर था। मैं और मैक्सिमम जूम करता हूँ जैसे आपको और इसका रियलिस्टिक व्यू समझ में आ सके। तो ये देखिए कॉम्बिनेशन जो दिया है मैंने यहाँ पर आ, कलर का और यहाँ टेक्सचर वगैरह दे रखे हैं, टाइल्स वगैरह। तो ये आप देखिए फ्लोर पर भी। मैं बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की, सॉरी इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर क्या है, चारों तरफ तीन फीट का बाउंड्री वॉल दिया है। रेलिंग आपकी वही है, सेम ग्रिल जो मैंने दिया था वही सेम है। ये जो स्टेयर्स थी उसको ढकने के लिए जो ऊपर गुमटी बनता है ना, उसको मैंने एज अ बेडरूम में कन्वर्ट कर दिया, तो आपका स्पेस भी बना रहेगा और आपकी गुमटी भी बन जाएगी और ऊपर से छत बना दी, इससे आपका कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगा। इसके ऊपर आपकी टंकी वगैरह रखेगी और प्रॉपर से आप घर में सप्लाई कर पाएंगे पानी का। तो ये ओवरऑल बीस बाई पैंतालीस फीट का मॉडल बना था विद कार पार्किंग, जो कि दोस्तों वेस्ट फेस में मैं और बताना भूल गया, इसका जो मेन डोर है वेस्ट तरफ को है और ओवरऑल तीनों साइड से क्लोज्ड है। तो ये मेन डोर जो है वेस्ट साइड में और ये आपकी शॉप या दुकान है। तो ये आपको आ, वीडियो या मॉडल कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो comment सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है small house plan को दोस्तों ज़रूर कर लें। किसी भी डाउट के लिए आप हमें comment कर सकते हैं या आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं Instagram पर, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। comment करके अपना हमें ओपिनियन ज़रूर दीजिए, मॉडल आपको कैसा लगा। Thanks for watching.